नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के एक्सपायरी में मार्केट में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और 2:30 बजे के बाद जो जैकपॉट या हीरो टू जीरो के जो ट्रेड आते हैं उस ट्रेड को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई किए कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। ये जो बड़े मुंह देने वाले जो ट्रेड रहते हैं उस ट्रेड को हम लोग किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसके पीछे का प्राइस एक्शन का प्लस ऑप्शन चेन का क्या लॉजिक होता है। तो स्टेप बाय स्टेप सभी बातें इस वीडियो में सीखेंगे और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि जैकपॉट ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि किस तरीके का मोमेंटम आज के दिन मार्केट में हुआ। तो जो लोग मेरे कंटिन्यूअस वीडियो देखते हैं, मैंने कल के दिन ही आपको बता दिया था कि मार्केट में जो ओपन इंटरेस्ट का डेटा बन रहा है उस हिसाब से मार्केट को ऊपर जाने में दिक्कत आएगी। और अगर आज के दिन का अगर हम लोग प्राइस एक्शन को देखते हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई दिया मार्केट ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा फिर से जोर से नीचे आ गया। तो इस लॉजिक को, इस प्राइस एक्शन को अभी हमें समझना पड़ेगा कि कल के दिन किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है। पिछले कुछ दिनों का अगर हम लोग प्राइस एक्शन देखते हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि मार्केट जो है वो मार्केट कुछ भी क्लियर कट ट्रेंड नहीं दिखा रहा है, एक बहुत बड़े रेंज में मार्केट फंस चुका है। और अभी कल के दिन मार्केट जो है वो क्रूशियल लेवल के ऊपर आ चुका है। आपको यहाँ पे मैं कुछ जोन दिखाने जा रहा हूँ, इस जोन को थोड़ा समझ लीजिए। यहाँ पे मैं ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है, यहाँ पे क्या होता है, वोलेटिलिटी बढ़ जाता है और वोलेटिलिटी बढ़ने के कारण एक्सपायरी के दिन आपको एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी भी मिल सकता है। तो इस जोन को आपको समझना पड़ेगा। ये 34,100 से लेके 34,700 तक का जो जोन है, इस जोन में मार्केट में वोलेटिलिटी बढ़ने का पॉसिबिलिटी है। ऑप्शन चेन भी वही हमें इंडिकेट कर रहा है। तो इसको हमें कैसे प्ले करना है, इसका थोड़ा पहले ऑप्शन चेन में देख लेते हैं। तो ऑप्शन चेन क्लियर हो जाएगा तो बाकी की बातें भी आपके लिए क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने आपके सामने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है। ऑप्शन चेन के एनालिसिस में बेसिक बातें, कॉल की साइड के ऊपर रेजिस्टेंस देखो, पुट की साइड के ऊपर सपोर्ट देखो। अभी ये 35,000 का जो क्रूशियल लेवल है, यहाँ पे अगर आप देखते हो तो पुट कॉल की साइड के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है और पुट की साइड के ऊपर भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। तो ये जो कॉल की साइड के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है वो एज ए रेजिस्टेंस का काम करेगा और पुट की साइड के ऊपर जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है ये एज ए सपोर्ट का काम करेगा। अभी यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस 35,000 के नीचे मार्केट ट्रेड कर रहा है, मतलब मार्केट 34,770 के करीब ट्रेड कर रहा है। अभी लाइव मार्केट में मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पे रेट चेंज हो रहे हैं, आपको दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट अभी भी बना हुआ है 35,000 के ऊपर। तो इसका क्या मीनिंग होता है, इसको आपको पहले समझना पड़ेगा। जब आप इस मीनिंग को समझोगे तब जाके आप उस ऑप्शन चेन को एनालाइज करना सीख पाओगे और आपको पता चलेगा कि आने वाले समय में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है।
यहाँ पे आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि जो लोगों ने यहाँ पे पुट राइट किए हुए हैं वो सभी लोग यहाँ से अभी भी निकले नहीं है। कुछ लोगों का अभी भी इस लेवल के ऊपर भरोसा कायम है। अगर मार्केट क्लोजिंग के टाइम ये हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 35,000 के लेवल पर ही बना रहता है तो कल के दिन मार्केट में एक बाउंस बैक आ सकता है। अभी इस बाउंस बैक के पीछे का लॉजिक को आपको समझना पड़ेगा। ये 35,000 का लेवल है। अभी मार्केट जो ट्रेड कर रहा है ये 35,000 के नीचे ट्रेड कर रहा है, 34,760 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है तो जो लोगों ने यहाँ पे पुट राइट किया रहेगा, पुट राइट करने वालों का नज़रिया क्या रहता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाने वाला है, इसलिए वो पुट राइट करते हैं। पुट जो बाय करते हैं उनका नज़रिया ये रहता है कि मार्केट यहाँ से नीचे आने वाला है। तो यहाँ पे पुट राइट जो लोगों ने किया रहेगा वो लोग अभी भी निकले नहीं है, अभी भी वहाँ पे पोजीशन में वो डटे हुए हैं। मतलब उनको कहीं ना कहीं अंदाज़ा है कि कल के दिन मार्केट में एक बाउंस बैक मिलने वाला है। तो क्लोजिंग के टाइम तक इस ऑप्शन चेन को ऑब्जर्व कीजिए और क्लोजिंग के बाद देखिए अगर ये ओपन इंटरेस्ट यहीं पे बना रहता है तो कल के दिन आपको एक बाउंस बैक दिखाई दे सकता है। ये ऑप्शन चेन का मेरा जो फ्री कोर्स है, ये फ्री कोर्स आपको अगर ज्वाइन करना है तो इसका सब डिटेल मैंने Telegram Channel पे दिया हुआ है। Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अभी कल के दिन अगर बाउंस बैक भी आता है तो यहाँ पे आप देख लीजिए आपका अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगा। 35,000 के ऊपर 27 लाख शेयर्स ऐड हुए हैं, 35,100 के ऊपर 12 लाख है, उसके ऊपर 14 लाख है, उसके ऊपर 13 लाख है। मतलब यहाँ पे जो भी एडिशन हुआ है ये एडिशन बहुत ही स्ट्रांग हुआ है। तो मार्केट अगर बाउंस बैक भी देता है निचले स्तरों से तो ऊपर की साइड में मार्केट को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा। ये रेजिस्टेंस मार्केट को फेस करना पड़ेगा, इसकी वजह से मार्केट ज़्यादा ऊपर का मोमेंटम नहीं दिखा सकता। ये बात अभी आपको क्लियर हो गई। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग आते हैं तो आपको यहाँ पे मैंने कुछ लेवल मार्क करके दिखाऊंगा। उस लेवल के पीछे का आप लॉजिक समझ लीजिए। जब आप उस लेवल के पीछे का लॉजिक समझोगे तब जाके आप खुद वो लेवल ड्रॉ कर पाओगे और खुद वो लेवल ड्रॉ करने के बाद आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो आपके सामने मैंने अभी दो लेवल ड्रॉ करके रखे हुए हैं। ये नीचे का जो लेवल है वो नीचे का लेवल आ रहा है 34,570 के करीब का। ये इस लेवल से मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम स्टार्ट हुआ था और एक ही बार ने मार्केट ने इसको टच करके ऊपर चला गया था। तो कल के दिन मार्केट में ये level as a support level act होगा। अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है और इस लेवल से बाउंस बैक देता है तो यहाँ पे एक बाइंग का अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिल सकता है। इसके पीछे का कंडीशन ये है कि मार्केट गैप डाउन के साथ खुलना चाहिए, तभी जाके ये अपॉर्चुनिटी हमारे लिए इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी रहेगा। ये जो 35,197 का मतलब 200 का लेवल बन चुका है, ये as a resistance level act होने की पॉसिबिलिटी है। लेकिन ये लेवल तक मार्केट को पहुंचने में बहुत ही दिक्कत होने वाली है क्योंकि ऑप्शन चेन में उस तरीके का डेटा बन रहा है।
यहाँ पे अगर आपको इस ऑप्शन चेन के डेटा में कुछ दिक्कत आती है समझने में, तो आप bank nifty के साथ साथ nifty का भी ऑप्शन चेन का डेटा देख लीजिए। जब दोनों डेटा एक साथ आपको दिखाई देंगे, एक जैसा ही कंक्लूजन दे देंगे, तो वहाँ पे आपको ज़्यादा एक्यूरेसी मिल जाएगा। अभी यहाँ पे जो nifty का डेटा लगाया हुआ है ऑप्शन चेन का, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऊपर की साइड के ऊपर जो ऑप्शन चेन के हिसाब से जो कॉल राइटिंग हुआ है वो हेवी हुआ है as compare to down side के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जो पुट राइटिंग हुआ है। तो ये हमें इंडिकेट करता है कि मार्केट को ऊपर जाने में बहुत दिक्कत आने वाली है। अभी बात रही कल के जैकपॉट की ट्रेड की। ये जैकपॉट के ट्रेड को किस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाता है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। जैकपॉट का मतलब ये होता है कि एकदम शॉर्ट पीरियड में आपको बहुत बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम मिलना चाहिए। पहली बात यह है कि ये 2:30 बजे के बाद ही आपको इसको वेट करना पड़ेगा। 2:30 बजे तक अगर आप ट्रेड करते हो तो उस ट्रेड में आपको वो इतना वन साइडेड मोमेंटम नहीं मिल सकता जितना आपको 2:30 बजे के बाद मिल जाएगा। इसके पीछे का ऑप्शन चेन के हिसाब से लॉजिक क्या है इसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे व्हाइट कलर में जो दिखाई दे रहे हैं इनको बोलते हैं out of the money call option और इसको बोलते हैं out of the money put option. तो यहाँ पे आपको जो LTP दिखाई दे रहा है, LTP का मतलब होता है लास्ट ट्रेडेड प्राइस। तो कल के दिन मार्केट मान लो कि यहाँ पे एक्सपायरी हो गया, तो यहाँ पे आउट ऑफ the money जो ऑप्शन रहते हैं वो सभी ऑलमोस्ट जीरो हो जाएंगे। तो ये out of the money option zero हो जाएंगे क्योंकि उनको वहाँ पे जिस लोगों ने पोजीशन बनाया रहेगा वो लोगों को एनी how वहाँ पे वो कल के एक्सपायरी से पहले वो उस पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा। तो अगर हम लोगों को ये जैकपॉट मूव कैच करने हैं तो जैकपॉट मूव जो आते हैं वो जनरली शॉर्ट कवरिंग से ही आते हैं। अभी ये शॉर्ट कवरिंग को हमें किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, मान लो कि यहाँ पे अभी 15,900 का जो लेवल है, यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। ये मैं फॉर एग्जांपल के लिए आपके लिए बता रहा हूँ। कल के दिन आपको यही देखना है 2:30 बजे के बाद कि हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, कॉल की साइड की तरफ या पुट की साइड की तरफ। तो मान लो कि ये 15,900 का जो लेवल है वहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है कॉल की साइड की तरफ। तो कल के दिन 2:30 बजे के बाद आपको देखना है, अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर आकर 3-4 मिनट के लिए मार्केट यहाँ पे सस्टेन हो जाता है तो उसके बाद शॉर्ट कवरिंग का बड़ा रैली आ जाएगा और उसमें आपको बहुत बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम दिखाई देगा। तो यही लॉजिक होता है कि आपको one sided momentum jackpot trade या फिर आपको हीरो या जीरो ट्रेड आप जिसको बोलते हैं वो कैसे आइडेंटिफाई करने हैं। इसमें क्या हो जाता है, 10 रुपये का कॉल का प्रीमियम डायरेक्टली यहाँ पे 100 रुपया 150 रुपया भी हो जाता है। With in a short period यहाँ पे आपको बहुत बढ़िया मोमेंटम दिखाई देता है। इसके पीछे का एक ही रीज़न होता है, यहाँ पे जो लोग ट्रैप हुए होते हैं वो ट्रैप हुए हुए लोगों के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं बचा रहता, उनको एट एनी कॉस्ट एक्सपायरी होने से पहले 3:03 से पहले पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करना पड़ता है। इसकी वजह से वो बढ़िया मोमेंटम आता है।
तो अभी हम लोग जब nifty का चार्ट देखते हैं तो nifty के चार्ट में हमें प्राइस एक्शन के हिसाब से जो लेवल मिल रहा है वो लेवल मैं आपके सामने यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ। तो ये जो डाउन साइड की तरफ का लेवल मैंने आपके लिए मार्क किया हुआ है, ये 15,680 का लेवल मैंने आपके लिए मार्क किया हुआ है। तो यहाँ पे अगर मार्केट कल के दिन डाउन साइड की तरफ ब्रेकडाउन देता है तो आपको बड़ा मोमेंटम दिखाई दे सकता है, क्योंकि डाउन साइड में यहाँ पे किधर भी आपके लिए रेजिस्टेंस सपोर्ट का लेवल नहीं मिल रहा है। तो मार्केट में कल के दिन प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बन रही है कि इस जोन में जहाँ पे वॉलेटिलिटी बढ़ रहा था, इस जोन में अगर मार्केट दोबारा आता है तो आपके लिए एक्सपायरी के दिन बहुत ही बढ़िया मोमेंटम आप लोगों को दिखाई दे सकता है। ये जो अपना फ्री वाला Telegram Channel है जहाँ पे मैं इंट्राडे के फ्री के ऑप्शन के सिग्नल दे देता हूँ, यहाँ पे मैं आपको कल अपडेट कर दूंगा मार्केट आवर्स में कि मुझे किस तरीके का सिनेरियो लग रहा है। ये जो फ्री वाला चैनल है इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, यही अपना ऑफिशियल चैनल है। तो अगर आपको ये वीडियो का एजुकेशनल कंटेंट अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को लाइक करने के बाद अपने YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.